नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप सब और सबसे पहले तो आज 75 अर्स हो गए हमारे देश को आजाद होने होके और आज हम लोग उसी का उसी खुशी को मनाने अगेन फिर से हम यहान असनब पारक आए हैं तो सबसे पहले आप सभी को और मेरे सारे फ्रेंड्स को आज की दिन की बहुत बहुत शुक्त कामना है और हमें बहुत प्राउड होना चाहिए अपने आप पर कि हमें कैसे देश में हैं जहां पर हम अपने मर्जी के मालिक हैं अपने मन से कुछ भी कर सकते हैं कहीं भी जा सकते हैं कुछ भी बोल सकते हैं बहुत आरे से कंट्री हैं जहां पर यह आपको अजादी नहीं है इसलिए हम कहते हैं कि हमारा भारत महान है और हमारा भारत आजाद है ठीक है तो आज फिर से मैं यहां आई हूँ नेशनल पार्क में और बच्चों के साथ क्योंकि हर कोई कहां कहां जाता है जैसे कि मैंने पहले भी बताया था कि मुझे यहां के बच अज़ फिर से मुझे लगा कि यह बहुत अच्छा समय है तो 75 अर्स हो गए है हमारे देश को अजाद होने में और बहुत अच्छे से सेलिबेशन हो रहा है हर जगा बहुत खुशी हो रही है और हमारे जो है यहां के जितने भी बच्चे हैं उनसे बहुत हमें लगाओ है ऐसा लगता कि उस सब हमारे घर के हैं और इस वक्त पुरा देश अजादी के जस्म ने डूबा हुआ है मैं जगे जगे जा रही हूं और देख रही हूं कि हर जगा जो महौल बना पड़ा है यह पहली बार देखने को मिला है मारे मोधी जी ने मानेने मुख मंत्री जी ने जो कुछ भी इतना मतलब अभी तक अभी तक जो कुछ भी उन्होंने किया वह बहुत ही सराहने यूग है और अभी मैं जो देख रही हूं जो उन्होंने किया है उसकी तो काबले तारिफ मतलब कोई शब्दी नहीं है ठीक है तो जो हमने सोचा था मोधी जी बिल्कुल वैसा ही सब कुछ कर रहे हैं और थोड़ा सा हम लोग भी अपने हिसाब से जहां भी हम लोग रह रहे हैं वहाँ पे संती का महल बनाए रखें और अच्छे से दिन को सेलिबेट करें और बहुत ही सुकून महसुस हो रहा है आज मुझे यहां आके और मैं चाहती हूं कि आप लोग भी कुछ चीजे हैं यहां के जो कि मैं पहले भी दिखाई हूं फिर दिखा रही हूं कि छोटा सा बालवाडी है जहां पे कुछ लोग स साटड़े संड़े आते हैं और यहां पर बच्चों को एजूकेशन देते हैं फ्री ओप कॉस्ट और आज मैं यहीं पर जो है इनके साथ ही आज मैं इंडिपेंडेस दे मनाऊंगी और जो है आपको दिखाती हूं मैं यह बैक साइड में